आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के सामने एक सिंपल सा सवाल लेकर आया हूं, जो कि आपसे कई बार आपके सीनियर्स के द्वारा पूछ लिया जाता है ताकि वो आपके लेवल को चेक कर सके। सवाल है कि Transformer के अंदर जिस ऑयल को भरा जाता है उस ऑयल का नाम क्या होता है। अब यहाँ पर कई लोग जवाब देते हैं कि Transformer में जो ऑयल यूज किया जाता है उसे हम transformer oil बोलते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी यह जवाब देते हो तो आपको अपने जवाब को थोड़ा सा सही करने की जरूरत है और आपको क्या जवाब देना है वही हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए काफी अच्छी न्यूज है कि अगर आप में से कोई भी पीएलसी को लेकर परेशान है, पीएलसी सीखना चाहता है, अपने करियर में ग्रोथ चाहता है, तो आपको बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीक के अंदर हमारी तरफ से एक काफी अच्छी अपडेट मिलने वाली है पीएलसी को लेकर। अगर आपको पीएलसी का बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, आप पीएलसी के अंदर बिल्कुल जीरो है, तो भी आप एक पीएलसी प्रोग्रामर बन जाएंगे। आप पीएलसी में प्रोग्रामिंग कर लेंगे। आपकी इंडस्ट्री में अगर पीएलसी लग रही है तो आप उसमें फॉल्ट ढूंढ के उसे सही भी कर पाएंगे। तो बस आपको थोड़े से दिनों का और वेट करना है और आप पीएलसी हंड्रेड परसेंट सीख जाएंगे। चलिए अभी आज के वीडियो पे बात करते हैं कि अगर आपसे यह सवाल पूछा जाए तो इसका जवाब काफी सिंपल सा है। आप जो बोलते हैं ना दोस्तों कि Transformer में हम जो यूज करते हैं वो transformer oil करते हैं, ये जवाब सही नहीं है। इसका जो प्रॉपर जवाब होता है दोस्तों वो होता है हमारा mineral oil. Transformer के अंदर जो ऑयल उपयोग किया जाता है वो होता है mineral oil. लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको सिर्फ इतनी ही जानकारी नहीं रखनी है, यहाँ पर आपको एक और बात पता होनी चाहिए कि जो mineral oil होता है जो Transformer में उपयोग किया जाता है वो दो टाइप के होते हैं। एक होता है दोस्तों नेफेथेनिक बेस्ड ऑयल और दूसरा होता है पैराफेनिक बेस्ड ऑयल। अब यहाँ पे ये दोनों में क्या फर्क है, तो दोस्तों जो हमारे Transformer कम करंट रेटिंग के होते हैं उसके अंदर जो ऑयल उपयोग किया जाता है वो किया जाता है हमारा नेफेथेनिक बेस्ड ऑयल, और जो Transformer की रेटिंग हाई होती है जिसकी करंट कैपेसिटी ज्यादा होती है उसके अंदर जो ऑयल उपयोग किया जाता है वो होता है हमारा पैराफेनिक बेस्ड ऑयल। अब यह जो दोनों ऑयल है ना, यह दोनों ऑयल ही हमारे एक mineral oil के ही टाइप्स है। तो इसलिए अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि Transformer में कौन सा ऑयल उपयोग किया जाता है तो आप बेशक बोल सकते हो कि Transformer में mineral oil उपयोग किया जाता है। लेकिन आपसे अगर वापस से रिपीट में सवाल पूछ लिया जाए कि हमारे जो कम करंट रेटिंग वाले Transformer है उसके अंदर किस टाइप का mineral oil उपयोग किया जाता है, वो किससे बना होता है, तो वो होता है हमारा नेफेथेनिक बेस्ड ऑयल, और ज्यादा करंट रेटिंग वाले में आपको बोलना है पैराफेनिक बेस्ड ऑयल। इसके अलावा दोस्तों आपको एक दो बात और पता होनी चाहिए। पहले कि हमारे mineral oil के पहले जो Transformer में ऑयल उपयोग किए जाते थे वो होते थे हमारे सिलिकॉन बेस्ड ऑयल। ये जो सिलिकॉन बेस्ड ऑयल होता था ना, ये एक तरह का हमारा सिंथेटिक ऑयल होता है। सिंथेटिक बोल लो या फिर आप बोल लो केमिकली बना हुआ ऑयल होता था। अब इस ऑयल से नुकसान क्या था कि जब ये ऑयल पुराना हो जाता था, जैसे Transformer में आज ऑयल भरा लेकिन धीरे धीरे जब वो पुराना हो गया तो पुराना होने के बाद में यह ऑयल हमारा एक तरह से टॉक्सिक बन जाता था, मतलब एक तरह से जहर की तरह बन जाता था। तो अब जो ये पुराना ऑयल खराब हो चुका है कुछ समय के बाद में, उसे कहाँ फेंका जाए, वो हमारी जमीन को भी नुकसान पहुंचाएगा, आसपास के एटमॉस्फेयर को भी नुकसान पहुंचाएगा। तो इसलिए धीरे धीरे सिलिकॉन बेस्ड जो ऑयल था इसे बंद कर दिया गया है। अब पूरी तरीके से mineral oil पे ही हमारे Transformer को चलाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों एक आखिरी टाइप का भी ऑयल होता है, आपको उसके बारे में पता होना चाहिए, जो कि है bio-based oil. ये जो bio-based oil है ये भी Transformer में ऑयल उपयोग होने वाली कैटेगरी में आता है, लेकिन इसे उपयोग नहीं किया जाता क्योंकि इसके पीछे की पहले रीजन है कि इसकी कॉस्ट काफी ज्यादा है। इसकी कॉस्ट ज्यादा इसलिए क्योंकि ये एक तरीके का नेचुरल ऑयल है। यह जो Bio-based oil होता है ये निकाला जाता है हमारे वेजिटेबल से, जैसे हमारा सोयाबीन हो गए, इसके अलावा हमारे जो मस्टर्ड की सीड्स होती है, इन सभी चीजों से Bio-based oil को निकाला जाता है। अब इस कारण से क्या होता है दोस्तों, इसकी कॉस्ट काफी महंगी हो जाती है। तो इन्हीं रीजन से जो Bio-based oil है उसको आज के समय उपयोग नहीं किया जाता। और सिलिकॉन बेस्ड का भी मैंने आपको बताया कि इसका उपयोग भी आज के समय बंद कर दिया गया है, क्योंकि कुछ समय उपयोग करने के बाद में यह एक तरह से टॉक्सिक की तरह काम करता है, जहर की तरह काम करता है। तो इसलिए आज के समय जो हमारा ऑयल उपयोग किया जाता है Transformer के अंदर, उसका नाम है हमारा mineral oil. आपको आगे से इस बात का ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। आज की वीडियो को सिर्फ इतना ही रखते हैं। धन्यवाद।